नमस्कार, ये सीधी हुई लाइव तस्वीरें इस वक्त जो आपके स्क्रीन पर पहुँच रही पहुँच रही हैं असंध जिला करनाल हरियाणा से। असंध का ये करनाल मार्ग जहाँ का एक प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थान है एमएम पब्लिक स्कूल, ये वहाँ की सीधी हुई लाइव तस्वीरें। शख्स को देख पा रहे हैं, ये संचालक हैं, नाम है आरवी भारद्वाज। और इस तरफ जिन चेहरों को देख रहे हैं किसान यूनियन से जुड़े हुए गुरमुख सिंह हैं और लंबे समय तक पर्याय बन चुके हरियाणा के लिए सिख अलग सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के संघर्ष से उपजे ये जगदीश सिंह झींडा है, पास के ही गांव से आते हैं झींडा से। और इस तरफ जिस महिला को आप देख पा रहे हैं, नाम है पूनम पसरीचा और ये प्रिंसिपल का दायित्व यहाँ पे संभाले हुए हैं। और फिर एक बार वापस आरवी भारद्वाज के पास लौटना चाहेंगे। एक एक आपने एक इंडोर एक सिस्टम बनाया था जिसमें काउंसलिंग करके पेरेंट्स की, जो खासकर सिख समुदाय से बच्चे आते हैं, उनकी जो पगड़ी का साइज़ है उसको कटेल करने की बात करते हैं, उसके पीछे क्या मंतव्य रहा होगा, का क्या एम रहा होगा और या क्या मकसद या ऑब्जेक्टिव रहा होगा, आप ही बताएंगे।
सबसे पहले तो मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ कि पगड़ी या सिख धर्म से रिलेटेड किसी भी चिन्ह का हमें उतना ही हम सम्मान करते हैं जितना सम्मान जो है ना कोई एक सिख करता है। हमारा मकसद कर्टेल करके ये नहीं था कि हम किसी प्रकार की किसी की भावना को ठेस पहुंचाएं जो है। हम अक्सर पिछले कई सालों से ये प्रयास कर रहे थे कि बच्चे स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करें और बच्चे जो है ना पगड़ी बांध के आने वाले बच्चे एक साइड में बैठ जाते हैं आकर के, जो वो किसी भी प्रकार के स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करते और करते हैं तो बहुत अच्छा अचीव नहीं कर पाते जो। तो इस वजह से हमारा हमने एक फॉर्मेट तैयार किया था कि पेरेंट्स की काउंसलिंग की जाएगी, जो ना पेरेंट्स आएंगे, पेरेंट्स से हम जो ना उनकी काउंसलिंग करके और इस इसको कर्टेल करने की कोशिश करेंगे कि बच्चे उनके जो ना स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट कर पाएँ और बच्चे स्वच्छ रूप से जो ना विचरण कर सकें, एक दूसरे के साथ हिल मिल सकें जो।
व्यवस्था
क्योंकि बहुत ज़्यादा पगड़ी का साइज़ होने के बाद जो ना उनकी मूवमेंट जो है ना बहुत रेस्ट्रिक्टेड हो जाती है।
रेस्ट्रिक्ट हो जाती है।
तो इससे एक कोई बच्चा जो ना उस फॉर्म को घर ले गया जो ना, जिसकी वजह से ये सारा गलतफहमी पैदा हुई जो ना, और जैसा कल हुआ कि ज्ञापन दिया गया जो ना, ठीक है, तो उसी उपलक्ष्य में आज मैं एक भाई साहब को यहाँ बुलाया है मैंने, प्रधान जी को भी जो ना इनको, तो इनकी मुझे लगता है जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो क्लियर हो गई हैं जो ना। और इन्होंने जैसे मेरे को बताया पाँच मीटर की पगड़ी जो ना बच्चे आराम से बांधें, हमें किसी से किसी प्रकार का कोई एतराज़ नहीं है। हम बस ये चाहते हैं कि स्पोर्ट्स में बच्चे जो ना जिस समय भी पार्टिसिपेट करें दस्तार बांध के करें ताकि वो खुल के खेल सकें और खुल के खेल को सीख सकें।
बहुत बहुत शुक्रिया। आरवी भारद्वाज को सुन रहे थे। मकसद सिर्फ यही था कि बच्चे खेलते हुए जो हैं फुल जो उनका स्पोर्टिंग पोटेंशियल है उसका यूज़ कर सकें। और दो शब्द इस समय जो यहाँ के प्रिंसिपल हैं बहुत कमिटेड हैं, हमेशा जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए चिंतित रहती हैं, वो ग्रो करें, आगे बढ़ें और एक्सेल करें हर फील्ड में। जी क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, मैं इतना ही बताऊंगी। सर ने जैसे बताया अभी ऑलरेडी कि बच्चों की स्पोर्ट्स की एक भावना को बढ़ाने के लिए कि बच्चे हरियाणा में जहाँ खेलों में बहुत नाम कर रहे हैं और जैसे हमारे अभी बच्चे वुशु में भी नेशनल गोल्ड लेकर आए हैं, तो हम चाहते हैं सब बच्चे लेकर आएँ, किसी भी प्रकार की मतलब कुछ भी चीज़ उनको रोक ना पाए। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम किसी धर्म का अपमान कर रहे हैं, कोई बात कह रहे हैं। जैसे आप सभी को पता है कि एक यहाँ पर एमएम स्कूल में बहुत ही प्रोफेशनल लेवल का स्विमिंग पूल है। अब मेरे पास कुछ बच्चे सिख परिवार से आए, रोते हुए आए दो बच्चे कि सारी पग भीग चुकी है, अब क्या करें। स्विमिंग पूल में वो कैप जो है वो छोटी आती है, तो बच्चों को एक नॉर्मली तौर पे एडवाइस उनके पेरेंट्स भी यही दे देते हैं कि बेटा आप थोड़ा कम साइज़ का पहन लो, इतनी सी बात है। अब इसको कोई घुमाकर बड़ा करना चाहे, कुछ करना चाहे, तो ऐसा नहीं है। अ, सभी हमारे साथ हैं, बहुत ही सम्मानित व्यक्ति आज हमारे बीच में है। बहुत ही खुशी का विषय है कि किसी तरह की कोई गलतफहमी है जो दूर कर दी जाएगी, तो किसी तरह से अ, कोई भी गलत ना समझे। सभी हम बच्चों को शिक्षा के मंदिर में यही सिखाते हैं कि सभी धर्मों का सम्मान करना बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। इस समय जगदीश सिंह झिंडा को जोड़ रहे हैं हम लाइव। एक कई बार क्या होता है कि इंटेंशन ख़राब नहीं होता, लेकिन कहीं ना कहीं मिसकम्युनिकेशन हो जाता है और चीज़ें कहीं ना कहीं उस तरीके से नहीं समझा पाते या नहीं समझी जाती। और अब जो है मेरे ख्याल में आप थ्रेड बेर आमने सामने बातचीत हो चुकी है, और क्या कहना चाहेंगे इस समय की बात कहीं ना कहीं बच्चों के हित की हो रही।
मैं सभी इलाका निवासियों को सत श्री अकाल कहूँगा। कल किसान यूनियन की मीटिंग गुरुद्वारा डेरा साहब में हुई और जिसमें किसान यूनियन के लोगों ने इस इशू को उठाया। तो मेरे पास भी वो रिपोर्ट आई, मैं वहीं पर मौजूद था। तो एक लिखित रूप में नोटिस भेजा गया घर वालों को स्कूल की तरफ से भी आप पगड़ी नहीं बांध सकते, आप ढाई मीटर का दस्तार बांध के आ सकते हैं स्कूल में। तो ये बात हमें पिंच हुई। हम तो सभी धर्मों को आदर करते हैं, सभी धर्म सम्मानित हैं हमारे लिए। ये तो धर्म तो हमने बनाए हैं, परमात्मा ने तो इंसान को एक ही मानवता का रूप दिया है, चाहे धर्म कोई अपनाए, हमारे लिए सभी सम्मानित हैं और हर धर्म का जो सम्मान करना हर मानवता के लिए भी होना चाहिए। तो यदि एजुकेशन के मंदिर में यदि कोई बैन वाली बात लिखित रूप में जाती है तो वो जिस धर्म से लोग जुड़े होते हैं उनको पिंच ज़रूर होती है। मैं मानता हूँ कि हो सकता है इन्होंने स्पोर्ट्स शब्द उसमें नहीं लिखा और उसी वजह से ये इशू खड़ा हो गया। यदि उसमें ये लिखा होता कि जो स्पोर्ट्स में भाग लेना चाहते हैं पगड़ी उसमें बाधा ना बने, इसलिए जब वो स्पोर्ट में जाएं तो ढाई मीटर का पकड़ा पटका बांध कर आएँ ताकि पगड़ी भीगने से बचे या पगड़ी गिरने से बचे, पगड़ी उसमें कुछ बाधा ना बन सके। बड़े बड़े हमारे जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल के लीडर हैं, मैं आपको भज्जी सिंह का उदाहरण दूं, वो भी पटका बांधता है।
सरदार मिल्खा सिंह भी पटका बाँध के करते रहे रेसिंग। तो इसलिए अब प्रिंसिपल साहब ने और जो हमारे डायरेक्टर साहब हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर, उन्होंने ये कहा है कि ठीक है, स्पोर्ट्स लिखना हम भूल गए हैं और जो करेक्शन वो करेक्शन कर दी जाएगी। और हम आज का मसला यही था कि ये इलाके में ये इशू ना बने, इस इशू को ख़त्म किया जाए और इनकी टेंशन जो है उन्होंने साबित कर दिया है कि हमारी कोई टेंशन किसी धर्म को डिग्रेड करने की नहीं थी, हम तो बच्चों की भलाई के लिए, स्पोर्ट्स के लिए उनको एक निर्देश जारी करना चाहते थे।
ऐसा इंटेंशन नहीं।
तो अब वो ये बात है यहीं ख़त्म हो गई है। तो मैं सभी इलाके निवासियों से अपील करूँगा कि जो भी चाहें यहाँ पर इस मतलब स्कूल में बच्चे दाखिल होना चाहें तो उनको ये कभी नहीं उनके दिल में मलाल होना चाहिए कि वहाँ जाएंगे तो शायद सिख धर्म के चिन्हों के ऊपर पाबंदी होगी। वहाँ पर कड़े की बात चली और मैंने किसान यूनियन वालों से कहा भाई कड़े की जो बात कही वो उन्होंने सही कही है। जो मोटा कड़ा है, ज़्यादा भारी कड़ा आता है, वो बच्चे लड़ पड़ते हैं, वैसे ही एक दूसरे को सिर में मार दें तो मृत्यु तक हो सकती है, बड़ा खतरनाक होता है। तो इसलिए कड़े का साइज जो इन्होंने कहा है वो बिल्कुल सही है, उस बात से मैं सहमत हूँ। मगर पगड़ी वाले मसले पर हमें पिंच हुआ तो हमने एस डी एम साहब से भी रिक्वेस्ट की और उन्होंने डी डी पी ओ से बात की। तो आज इन्होंने कहा है कि आप हमारी बात सुनो, हमने इनकी बात सुनी है, प्रिंसिपल साहब की सुनी है, डायरेक्टर साहब की सुनी है, तो हमें संतुष्टि हो गई है कि इनके मन में कोई ऐसी भावना सिखों के चिन्हों के प्रति नहीं थी। तो ठीक है, जो हुआ हमें भूल जाना चाहिए। चलो लिखने में गलती रहेगी तो हमें उस बात को अब तुल नहीं देना चाहिए और यहीं ख़त्म कर देना चाहिए जो स्कूल में आना चाहे।
बहुत बहुत शुक्रिया। जगदीश सिंह झिंडा को सुन रहे थे आप। दो शब्द गुरमुख सिंह भी शायद कहना चाहेंगे कि अन्नदाता भारतीय किसान यूनियन से जुड़े हुए हैं। जी।
ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਜਿਹੜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਡੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਦੀ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਮ ਏ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੁੱਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਸੀ ਕਿ ਵੀ 2.5 ਮੀਟਰ ਦਾ ਕੱਪੜਾ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦਸਤਾਰ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਆ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਗੜੀ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ। ਉਹਦੇ ਮਾਰਫਤ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਝੀਂਡਾ ਸਾਹਿਬ ਸੀ, ਜੋ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਮੰਥਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਐਸਡੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ ਸੀ। ਐਸਡੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੂਰਾ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਵਾਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਡੀਓ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਵਾਉਂਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਸਾਡਾ ਉੱਤੋਂ ਕੋਈ ਅੱਧ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਰਿਟਰਨ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਵਾਂਗੇ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਰਦਵਾਜ ਜੀ ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਝਿੰਡਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਫੋਨ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਪਗੜੀ ਦੇ ਮਾਰਫਤ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਐਸੀ ਕੋਈ ਵਿਵਾਦ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਭਾਈਚਾਰਾ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ, ਅੱਜ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ 21 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਛੱਤੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਔਰ ਇਸ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਛੱਤਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਉਹ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਐਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਖੇਡਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਇਹੋ ਮਕਸਦ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਪੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਸਵਿਮਿੰਗ ਪੂਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਖੇਡਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਜੇ ਪਗੜੀ ਬੱਚੇ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖੇਡਦੇ, ਅਗਰ ਪਗੜੀ ਉਤਰ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਬੜਾ ਗਲਤ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇਸੇ ਤੱਕ ਹੀ ਸੀਮਤ ਸੀਗੀ। ਸਾਡਾ ਪਗੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਐਸਾ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਲਿਖੀ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਲਿਖਣਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਰਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੰਸਲਟ ਕਰਕੇ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਿ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਉਹ ਪਗੜੀ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਵੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਭੇਜੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਵਿਸ਼ਾ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਰੂ ਪਗੜੀ ਉਤਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮਸਲਾ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ 2.5 ਮੀਟਰ ਦਾ ਪਗੜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਆਉਣਾ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗੇ, ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਪਗੜੀ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਭਾਗ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਟਕਰਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਗੜੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਤਰ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਦੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਪਗੜੀ 5 ਮੀਟਰ ਦੀ, 5.5 ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫੁੱਲ ਵੈਲ ਦੀ ਛੋਟੀ ਪਗੜੀ ਉਹ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਆਓ। ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਨੇ ਅੱਜ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ, ਸਕੂਲ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਸਲਟ ਕਰਵਾ ਕੇ ਇਹ ਮਸਲੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਲਿਆ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਗਲਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਿਸਟੇਕ ਸੀ, ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂਗੇ, ਇਹ ਸਕੂਲ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਜਿਸੇ ਅੱਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲੋ। ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ, ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕੰਸਲਟ ਕਰ ਲਈ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ਿਕਵਾ ਗਿਲੇ ਸਾਡੇ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਮਿਸਟੇਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
बहुत बहुत शुक्रिया। गुरमुख सिंह को सुन रहे थे। इंटेंशन यही था कि स्पोर्टिंग इवेंट के दौरान जो है बच्चे अपने फुल पोटेंशियल का उपयोग कर सकें और किसी तरह की किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने की बात नहीं थी। ये बातें आमने सामने एमिकेबल बड़े माहौल में आके समझ ली गई हैं, समझा दी गई हैं। जल्द लौटेंगे कुछ और तस्वीरें, कुछ और खबरें लेकर, तब तक देखते रहिए ASSANDH HULCHUL HARYANA और A S F news twenty four। नमस्कार।